सारण में बीजेपी के लिए बजी खतरे की घंटी, sachidanand rai ने ढा दिया बीजेपी का किला, पीके के साथ मिलकर बीजेपी को चटाई धूल। सारण में दो सीटों पर हुए बिहार विधान परिषद चुनाव के नतीजे आ चुके हैं। सारण स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से महागठबंधन के प्रत्याशी वीरेंद्र नारायण यादव ने जीत का परचम लहराया है, तो वहीं सारण शिक्षक विधान पार्षद सीट पर प्रशांत किशोर समर्थित कैंडिडेट अफाक अहमद की जीत हुई है। अफाक अहमद पहली बार में ही विजयी हुए हैं। उन्होंने बीजेपी प्रत्याशी धर्मेंद्र कुमार को हराया है, जिसके बाद यहां बड़ी जीत का सपना पाले बीजेपी को बड़ा झटका लगा है। सारण में जीत के साथ प्रशांत किशोर ने बिहार में अपनी राजनीतिक शुरुआत का नया इतिहास रच दिया। वहीं बीजेपी के लिए बड़े खतरे की घंटी भी बजने लगी है और सारण में यह घंटी बजाने का काम कर रहे हैं mlc sachidanand rai. जी हाँ, ज्यादा सोचिए मत, चलिए आपको बताते हैं पूरी कहानी। दरअसल आपको बता दें कि दो हज़ार बाईस में लोकल बॉडीज के एमएलसी चुनाव में बीजेपी ने sachidanand rai का टिकट काटा। आखिर बीजेपी ने उनका टिकट क्यों काटा था, इसको लेकर दो तरह की चर्चा थी। पहला यह कि बीजेपी ने नीतीश कुमार के दबाव में आकर यह फैसला लिया, क्योंकि उस वक्त नीतीश कुमार बिहार एनडीए के हिस्सा थे और राज्य में लीड कर रहे थे। sachidanand rai और नीतीश कुमार की अदावत सामने आ चुकी थी। राय भी नीतीश कुमार पर बचते हुए निशाना साध रहे थे। नीतीश भी राय को नापसंद करने लगे। लोग मानते हैं कि राय का टिकट काटने में नीतीश की भूमिका रही। वहीं दूसरी चर्चा यह थी कि सारण के बीजेपी के कुछ बड़े नेताओं से राय का रिश्ता बिगड़ चुका था। उन्होंने sachidanand rai का टिकट काटने के लिए आला कमान पर दबाव बनाया। इन नेताओं में महाराजगंज के सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल का नाम सबसे आगे था। टिकट कटने पर राय ने सिग्रीवाल पर अपनी भड़ास भी निकाली थी। उन्होंने वादा किया कि आगामी लोकसभा चुनाव में सिग्रीवाल को हराकर मानेंगे। अगर सिग्रीवाल सांसद का चुनाव छोड़कर वार्ड का चुनाव लड़ेंगे तो भी वो उनके खिलाफ लड़ेंगे ही। उनके इस बयान से आप समझ सकते हैं कि sachidanand rai सिग्रीवाल को मुख्य दुश्मन मानते हैं। वहीं आपको बता दें कि टिकट कटने के बाद sachidanand rai ने निर्दलीय एमएलसी का चुनाव लड़ा। दिलचस्प बात यह रहा कि बीजेपी ने जिसे टिकट दिया वो लड़ाई में था ही नहीं। राय आसानी से चुनाव जीते और बीजेपी को बुरी तरह से हराया। दूसरे नंबर पर राजद के उम्मीदवार रहे। चुनाव जीतकर राय ने बीजेपी को अपनी ताकत का एहसास दिला दिया। लेकिन खेल खत्म यहाँ नहीं होता है। अब बिहार में एंट्री होती है चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की। पीके पद यात्रा की घोषणा करते हैं। सबसे पहले उनके पास कोई नेता समर्थन देने पहुंचता है वो sachidanand rai होते हैं। जनसुराज यात्रा की शुरुआत चंपारण की धरती से होती है। राय पहले दिन अपने समर्थकों के साथ पीके की यात्रा में शामिल होते हैं। वहां मौजूद पत्रकारों ने बताया कि लगभग चालीस फीसदी भीड़ राय ने ही इकट्ठा की थी। खैर, प्रशांत किशोर की यात्रा चलती रही। फिर इसी दौरान बिहार में चार एम एल सी सीटों पर चुनाव की घोषणा हुई। साथ में सारण शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र में उपचुनाव की भी घोषणा हुई, क्योंकि केदार पांडे का निधन हो गया था। इस चुनाव में sachidanand rai को बीजेपी को फिर हराने का मौका दिख गया। राय ने पीके के साथ मिलकर उम्मीदवार उतारने की प्लानिंग की। सारण और गया निर्वाचन क्षेत्र से जनसुराज समर्थित उम्मीदवार उतारा गया। सारण में राय ने ही प्रत्याशी को खोजा और पीके से सहमति ली। प्रत्याशी अफाक अहमद के साथ साथ sachidanand rai ने भी क्षेत्रों का दौरा किया। चुनाव जीतने के लिए पूरी तैयारी की। वहीं पीके की टीम भी हर मोर्चे पर तैयार थी। सोशल मीडिया पटना से संभाला गया। चुनाव के बीच पीके भी सारण क्षेत्र में ही पद यात्रा करते रहे। इसी का नतीजा रहा कि सारण से पीके और राय के उम्मीदवार अफाक अहमद चुनाव जीतने में कामयाब रहे। हालांकि सारण जैसी सफलता गया में जनसुराज को नहीं मिली। वजह यह रहा कि उस क्षेत्र का राय जैसा कोई नेता प्रशांत किशोर के साथ नहीं था। वहीं गया क्षेत्र में पीके की पदयात्रा भी नहीं पहुंची थी, यानी जनसुराज समर्थित उम्मीदवार अकेले थे। खैर, सारण की जीत राय और पीके की जीत है। हालांकि हिना साहब की भूमिका भी अहम रही है। राय ने एक बार फिर सारण में बीजेपी को जोरदार पटकनी दी। बीजेपी उम्मीदवार का पिछले एम एल सी चुनाव जैसा हाल हुआ। यह भी एक संयोग है कि बीजेपी के दोनों उम्मीदवार का नाम धर्मेंद्र ही था। यह हार बीजेपी के लिए सारण में खतरे की घंटी है, क्योंकि sachidanand rai लोकसभा की तैयारी में जुट गए हैं। राय ने पहले ही घोषणा कर दिया है कि वो लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। टिकट मिले तो ठीक, नहीं तो निर्दलीय भी तैयार है। बता दें कि बीजेपी से हटने के बाद राय राजद के संपर्क में रहे हैं। अब तो उनके पास पीके का हाथ भी है। अब देखना होगा कि बीजेपी क्या फैसला लेती है। क्या वो राय को मनाने के लिए महाराजगंज के सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल का टिकट काटती है, क्या राय को अपना उम्मीदवार बनाती है, या फिर कोई और प्लान तैयार किया जाता है। वहीं राजद भी sachidanand rai को टिकट दे सकती है, क्योंकि राजद महाराजगंज से लगातार बुरी तरह से हार रही है। ऐसे में राजद के सुप्रीमो लालू यादव के मन में भी उम्मीदवार बदलने का सवाल तो आ ही रहा होगा। देखिए लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में sachidanand rai की भूमिका क्या रहती है। बहरहाल, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत कर ले। इस खबर को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बताइएगा। वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक करें। धन्यवाद।